हेलो फ्रेंड्स, मैं गीता Geeta ki Duniya में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Coleus plant के बारे में बताना चाहूँगी। इस प्लांट को गाइस ज़रूर अपने गार्डन में जगह दीजिए। बहुत ही वाइब्रेंट कलर होते हैं इसके पत्तियों का। आपको फूलों की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपने गार्डन में, इतना प्यारा कलर है ये। इसके कई वैरायटीज़ आती है, कई तरह के इसमें कलर वेरिएशन होती हैं, आप उनको लगा सकते हैं। इन दोनों अपनी नर्सरी में जाइए और इस प्लांट को लगाइए। अब इसका सीज़न आ चुका है और देखिए इसके कितने प्यारे प्यारे कलर, देखिए ये ऐसे वाइब्रेंट कलर होते हैं अगर आप इसको सनलाइट में रखेंगे तो। और ये देखिए मैंने इन दिनों आप कटिंग भी, अगर आपके पास इसका मदर प्लांट पड़ा है तो इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं और आपके फरवरी मार्च तक ये प्लांट आपके गार्डन में रहेंगे। और उसके बाद उसको ए, एक एक हर वैरायटी का मदर प्लांट अपना सेव कर लीजिए और जैसी बरसात आए तो उनकी कटिंग लगाना शुरू कर दीजिए। इन दिनों मैं दो महीने से इनकी कटिंग ही लगा रही हूँ और ये इतने बड़े बड़े प्लांट भी हो गए हैं। धीरे धीरे मैं इनको रिपोर्ट करूँगी और इसकी रिपोर्टिंग भी मैं आपको दिखाऊँगी ये इनकी मिट्टी कैसे बनाई जाती है। और ये देखिए ये कितना प्यारा लग रहा है, ये देखिए कितना प्यारा रेड कलर है। और ये ए, एक रेड कलर एक ग्रीन कलर, इस तरह के कॉम्बिनेशन में अपने गार्डन में आप लगाएँगे ना जब इसको, तो गार्डन की लुक ही अलग हो जाएगी। कुछ दिनों में मैं इन अपने गार्डन की भी सेटिंग चेंज करने वाली हूँ, तब मैं आपको दिखाऊंगी कि ये किस तरह से ग्रो किया, सेट किया जाता है और इसकी ब्यूटी इन्हेंस की जाती है। इसको कोई भी ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं है। हाँ ज़रूर पानी की इसको ज़रूरत रहती है। आप इसको डेली पानी नहीं देंगे तो एकदम से इसके पत्ते मुरझा जाएंगे, ऐसा लगेगा प्लांट मर गया। मगर इतनी बुरी कंडीशन में मत आने दो प्लांट को, डेली इसको पानी देते रहिए। तो देखिए आपका पौधा क्या हेल्दी रहेगा। और थोड़ी थोड़ी इसकी डेली चार चार दो दो इंच का पौधा बड़ा हो रहा है तो उसकी पिंचिंग करते रहिए। ये देखिए मेरा नाग चंपा का प्लांट, आज बहुत सारे फूल खिले हुए थे, तो मेरा मन किया अपने व्यूअर्स को मैं दिखाऊं कि देखिए नाग चंपा में कितने प्यारे फूल खिले हुए हैं। और मन बड़ा खुश हो गया इनको। आज सुबह जैसे ही मैं गार्डन में आई और ये वाइट खिले हुए फूल देखे तो बहुत हार्डी प्लांट है, बिना केयर के इतने फूल देता है कि बस पूछो मत, मन खुश हो जाता है इस प्लांट को देख के। आगे मैं ये देखिए sweet potato vine, vibrant colour है इसका, और ऐसे ही Coleus के भी वाइब्रेंट कलर होते हैं और गार्डन को एकदम ब्राइट लुक दे देते हैं। ये देखिए मैंने नर्स ये कटिंग लगा रखी है, वो जो दही के छोटे छोटे कप आते हैं ना उनमें, और ये कल परसों ही मैंने कटिंग लगाई है तो अभी ज़रा मुरझाई हुई सी दिख रही है। जैसे इस पर जड़ आ जाएंगी तो देखो एकदम प्लांट ग्रो हो जाएगा। आप भी मल्टीप्लाई करिए, ज़्यादा गार्डनिंग महंगा शौक़ नहीं है, बस ए, एक प्लांट ख़रीदना है और उसके बाद उसकी कटिंग लगाते रहिए। और गाइज़ मेरे को subscribe कीजिए और मेरे वीडियोस को इसी तरह से लाइक करती रहिए। Thank you.